आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki. हम बात करें पंजाब में, दिल्ली में और इसके अलावा उत्तर प्रदेश में कांग्रेस और सहयोगी दलों के बीच में क्या खींचतान चल रही है। उससे पहले एक बड़ी खबर झारखंड से आ रही है। झारखंड में मुख्यमंत्री बदले जा सकते हैं, यह खबर इस वक्त मिल रही है। हेमंत सोरेन अपने पद, अपना पद छोड़ेंगे, कुर्सी छोड़ेंगे मुख्यमंत्री की, इसको लेकर के जबरदस्त इस वक्त कयास लगाए जा रहे हैं। दरअसल आपको बता दें, झारखंड के गोड्डा के बीजेपी की सांसद निशिकांत दुबे ये दावा कर रहे हैं कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इस्तीफा देंगे और अपनी पत्नी kalpana soren को वो अपनी जगह राज्य का मुख्यमंत्री नियुक्त कर सकते हैं। खबर इस बीच ये आई है कि कल रांची में साढ़े चार बजे हेमंत सोरेन ने अपनी पार्टी jharkhand mukti morcha की विधायक दल की बैठक बुलाई है। इससे पहले एक घटनाक्रम और हुआ कि jmm के ही विधायक हैं सरफराज अहमद, तीन बार के विधायक हैं, इन्होंने अचानक अपनी सीट से इस्तीफा दे दिया। गांडे की ये सीट है, वहां से इन्होंने इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा तुरंत मंजूर भी हो गया और इसी से ये अटकलें लग रही थी कि हेमंत सोरेन, जिनके ऊपर ईडी के नोटिस की तलवार लटक रही है, सातवीं बार वहां कर वहां के एक जमीन घोटाला मामले में हेमंत सोरेन को ईडी ने समन भेजा है। अब तक तो वो समन को टालते रहे, लेकिन अब ईडी ने भी कह दिया कि ये फाइनल नोटिस है और हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी हो सकती है, ऐसा भी बहुत लोग मानते हैं। तो उससे बचने के लिए और उस वक्त जो परिस्थिति बनेगी उस पर उसका अभी से एक रास्ता हेमंत सोरेन निकाल रहे हैं कि अपनी पत्नी को वो मुख्यमंत्री बना सकते हैं और इसके लिए एक सीट जो है ऑलरेडी उनके एक विधायक ने इस्तीफा देकर के वो खाली भी कर दी है और बीजेपी इस बात को बड़े जोर शोर के साथ उठा रही है। तो कुछ होने जा रहा है क्या झारखंड के अंदर, समीर जी?
निश्चित रूप से मुझे लग रहा है कि हेमंत सोरेन इस्तीफा देंगे और उनकी वाइफ को जिस हिसाब से चल रहा है कि मुख्यमंत्री का विधायक दल का नेता चुना जाएगा। लेकिन एक बड़ी घटना भी है कि हेमंत सोरेन के पार्टी के अंदर भी इस बात को लेकर विरोध हो रहा है। हेमंत सोरेन के छोटे भाई बसंत सोरेन का कल ही वक्तव्य आया है कि यह पार्टी शिबू सोरेन की पार्टी है, हेमंत सोरेन की पार्टी नहीं है। पार्टी में और भी योग्य नेता है जो मुख्यमंत्री बन सकते हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि बसंत सोरेन चाहते थे कि अगर हेमंत, बिल्कुल छोटे भाई जो विधायक भी वहां से jmm से, उन्होंने कल स्पष्ट कहा है कि पार्टी में और भी योग्य नेता है।
ये उनके भाई ने कहा।
मुझे लग रहा है अगर हेमंत सोरेन ने गलती करते हैं तो उन्हें बहुत मुश्किल होगी फ्लोर पे उसकी वाइफ को बहुमत प्रूव करने के लिए। और दूसरी समस्या ये भी उत्पन्न हो सकती है कि हो सकता है कि चुनाव आयोग चुनाव नहीं करवाए, क्योंकि अभी विधानसभा चुनाव के अंदर एक साल का समय बाकी है। पिछले साल
एक बार जरा शुरुआत से चलते हैं, दर्शकों को बेहतर समझ में आएगा हेमंत सोरेन को क्यों देना पड़ सकता है इस्तीफा। पहले यह समझे, ईडी का समन आया, सात सातवां समन ईडी ने उनको किया है, आज तक तो वो टालते रहे, अब ऐसा क्या है कि अचानक खबरें आ गई कि वो इस्तीफा दे देंगे, गिरफ्तार हो सकते हैं क्या?
निश्चित रूप से ईडी ने बहुत स्पष्ट लिखा है इस जो सातवां सम्मन भेजा है कि आप बताइए कि आपको कहां पर मुलाकात जवाब देना है, किस जगह आना है और किस समय आना है, हम वहां उपस्थित हो जाएंगे। हम आपके घर आ सकते हैं, हम आपके कार्यालय आ सकते हैं, यहाँ जहां आपको कंफर्टेबल लगे हम वहां पर आने को तैयार है। दिन और तारीख और समय आप तय कर लीजिए। उसके बाद भी रविवार तक हेमंत सोरेन ने इसका जवाब नहीं दिया। अब ईडी ने मुझे लगता है तय कर लिया है कि पीएमएलए के तहत उनको ये अधिकार है कि वो मुख्यमंत्री को गिरफ्तार कर सकते हैं, हम उसका ऑर्डर ले लेंगे स्पेशल कोर्ट से।
और हेमंत सोरेन से पूछने जाएंगे, मुझे लगता है उसे गिरफ्तारी की। और हेमंत सोरेन जानते हैं इस बात को कि जो साढ़े सात एकड़ जमीन का मामला उनके खिलाफ आया है, जो साढ़े सात एकड़ के दस्तावेज ईडी ने जब्त किए थे जो हेमंत सोरेन के नाम से, और कहा गया था ये बॉस के दस्तावेज है। जब बॉस कौन है ये पूछा गया राजस्व अधिकारी से जो अरेस्ट हुए, तो उन्होंने कहा कि ये बॉस हेमंत सोरेन है, जमीन उनकी है। तो उसी जमीन का उन्हें जवाब देना जिससे बचने के लिए वो लगातार ईडी को अवॉइड कर रहे हैं। और मुझे लग रहा है इस साढ़े सात जमीन एकड़ का जो मामला है इसमें हेमंत सोरेन की
तो अब ये बनाना चाहते हैं पत्नी को मुख्यमंत्री, जो खबरें हैं, और इनके भाई तैयार नहीं है कि मेरी भाभी मुख्यमंत्री बन जाए।
अब ये पत्नी को भाई भी तैयार नहीं है और भाभी भी तैयार नहीं है। इनकी भाभी भी विधायक है वहां से, हेमंत सोरेन के जो बड़े भाई जिनका निधन हो गया उनकी पत्नी भी विधायक है वहां से jmm से, वो भी इस बात के लिए तैयार नहीं है कि हेमंत सोरेन ने पूरी पार्टी को हाईजेक कर लिया है, जबकि ये पार्टी शिबू सोरेन की है और उसमें हमारी हिस्सेदारी उतनी है जितनी हेमंत सोरेन की है।
हाँ।
अब कल हेमंत सोरेन अगर अपनी पत्नी को मुख्यमंत्री बनाते हैं तो देखना होगा कि बसंत सोरेन इस बात पर सहमत होते हैं या नहीं होते हैं और उनकी भाभी इसमें सहमत होने, क्योंकि बहुमत प्रूव करना बहुत मुश्किल होगा।
नहीं, ये, ये अभी तो केवल ये आपको जो हुई निशिकांत दुबे ने इस खबर को हवा दी है, तो ये कोई शिगुफा लग रहा है आपको या वाकई गंभीर चर्चा है इस बात की कि मुख्यमंत्री इस्तीफा दे सकते हैं?
क्योंकि जो घटनाक्रम है उसमें तो ऐसा लगता है क्योंकि एक सीनियर जैसे सरफराज अहमद जो है बहुत सीनियर जो है वो नेता है, और उनका इस्तीफा देना आखिर क्यों दिया उन्होंने?
एमएलए थे,
बड़े चुपचाप जाके जो है जो विधानसभा अध्यक्ष है उनको इस्तीफा दिया, वो बात भी एक दिन बाद पता चली कि अच्छा ऐसा इस्तीफा दिया गया। तो ऐसे में ऐसा क्या कारण आ गया कि जो व्यक्ति इतना जो इतना व्यक्ति क्लोज है हेमंत सोरेन के उस वो इस्तीफा दे रहा है, तो कोई ना कोई कारण है।
कल विधायकों की बैठक भी हो रही है,
और बैठक आप जैसे कह रहे हैं विधायकों की बैठक है, तो कारण तो यही होगा कि वहाँ पे हेमंत सोरेन को लग रहा है कि ईडी जो है उनको गिरफ्तार करेगी और ऐसे में वो ये चाहते हैं कि सत्ता जो है उन्हीं के परिवार में कहीं रहे, और इस कारण से
तो लालू रा, लालू यादव राबड़ी देवी वाला प्रकरण दोहराया जाएगा।
मुझे लगता है, क्योंकि वहाँ पे देखिए वहाँ पे कांग्रेस और आरजेडी के साथ सरकार है, तो ऐसे में मुझे लगता है कि हेमंत सोरेन ने या तो बात कर दी, अगर नहीं बात की है तो जैसा कि हम मेरे सहयोगी कह रहे हैं कि वहाँ पे दिक्कत होने वाली है हेमंत सोरेन को, अगर उन्होंने कांग्रेस और आरजेडी से पहले से बात करके नहीं रखी होगी कि ऐसा वो करने जा रहे हैं, तो वहाँ पर फ्लोर में जब टेस्ट होगा अगर वो अपनी पत्नी को बनाते हैं तो वहाँ मुश्किलें होंगी।
अगले साल विधानसभा का इस 2024 में विधानसभा का चुनाव भी होना है झारखंड के अंदर दिसंबर में,
दिसंबर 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 में प्रॉब्लम क्या हुआ था, पिछले साल 2019 में 30 दिसंबर को मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। 30 दिसंबर 2019 को हेमंत सोरेन ने मुख्यमंत्री की शपथ ली थी। अब इस्तीफा जो हुआ है विधायक का वो 30 दिसंबर को हुआ है, 1 जनवरी को स्पीकर ने स्वीकार किया है। तो लॉ के हिसाब से एक साल के अंदर का समय बचा होता है तो निर्वाचन आयोग चुनाव नहीं, चुनाव आयोग निर्वाचन नहीं करवाता है।
दोबारा चुनाव नहीं कराता।
वो कहता है कि भाई अब जब समय आएगा तब चुनाव करवाएंगे। लेकिन अब ये इसमें दूसरा टेक्निकल इशू ये भी आ रहा है कि विधानसभा, पांचवी विधानसभा का गठन 5 जनवरी को हुआ था झारखंड की। तो विधि विशेषज्ञों का कहना है कि भाई गठन जब 5 जनवरी को हुआ था, पाँच, पाँच जनवरी 2019 को गठन हुआ था, तो ऐसे में 5 जनवरी के बाद अगर इस्तीफा होता तो चुनाव नहीं होता।
मैं मैं जरा सरल भाषा में समझा दूं आपको, समीर जी जो बात बता रहे हैं कि ये जो इस्तीफा कराया गया माना जा रहा है इसलिए कि हेमंत सोरेन अपनी पत्नी को यहां से चुनाव लड़ा देंगे, क्योंकि अगर वो किसी को भी मुख्यमंत्री बनाते हैं, कोई भी व्यक्ति अगर मुख्यमंत्री बनता है और वो इलेक्टेड नहीं है तो उसको छह महीने के अंदर चुन करके आना पड़ेगा विधानसभा में, तभी वो मुख्यमंत्री रह सकता है। टेक्निकलिटी जो है वो ये है कि अगर झारखंड में अगर एक साल से कम की अवधि है अभी चुनाव होने में और कोई सीट खाली हो जाती है तो वहां चुनाव आयोग इलेक्शन नहीं कराता। जब इलेक्शन ही नहीं होगा तो छह महीने के अंदर अपनी मेजोरिटी चुन करके कैसे आएंगी जो भी व्यक्ति को, जिस भी व्यक्ति को हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री बनाते हैं, अगर अपनी पत्नी को बनाते हैं, तो इस सूरत में उनका चुनाव, उनका मुख्यमंत्री पद पर रहना वो पॉसिबल नहीं होगा। तो ये भी एक टेक्निकल बात जो है वो झारखंड में लगातार चली, लेकिन सब तो चलिए तब होगा जब पहले हेमंत सोरेन का इस्तीफा हो, और वो नौबत तब आएगी अगर उनकी गिरफ्तारी होने जा रही है।
टेक्निकल इशू है।
नहीं, मुझे लगता है कि इसकी आशंका हम लोगों को तो खैर अनुमान लगाना है, वहां तो आशंका थोड़ा और नज़दीक पहुंच गई होगी। मतलब हेमंत सोरेन को पता लग गया क्योंकि अचानक उनको अपने सेक्रेटरी से मिलना है, बातचीत करनी है, फिर इस्तीफा दिला देना है, जल्दी से इस्तीफा दिलाना है, फिर तुरंत स्वीकार करा लेना है, फिर उसके बाद वो बैठक बुला लेते हैं विधायक दल की। तो ये सब बहुत साफ दिखा रहा है कि झारखंड में कहीं ना कहीं जो कुर्सी है वो हिल रही है। और देखिए, यहाँ Kahani Kursi Ki जैसा तो है नहीं कि एक दूसरे के खिलाफ कुछ बोलते नहीं, वहां तो घर में भी कुर्सी का मसला है, तो वहां भाई उनके चल पड़े हैं। अच्छा, भाई पहली बार नहीं है, वो लगातार ये कोशिश कर रहे हैं कि हमारा थोड़ा सा हिस्सा बढ़े। जब पहली बार नोटिस गई थी ईडी की तब भी वो ये कह रहे थे, लेकिन चूंकि जिसको कहते हैं ना कि जिसके पास ताकत होती है वो कुर्सी रखता है। अब सवाल ये है कि क्या चुनाव आयोग चुनाव नहीं कराएगा? मुझे लगता है ये कोई मसला नहीं है, चुनाव आयोग नहीं कराएगा नहीं कराएगा। अगर उनकी जो पत्नी है उनके नाम पर सब सहमत हो गए तो सरकार तो बनी जाएगी, फिर जब होगा तो छह महीने बाद देखा जाएगा, उसके कई तरीके निकलते हैं। अब सवाल यह है कि क्या वो लालू यादव जी से सीख लेकर, और मुझे तो बड़ा आश्चर्य लगता है कि सामाजिक न्याय के पुरोधा लालू जी वो सबको इतना सिखा गया, अरविंद जी नहीं सीख रहे हैं। अरविंद जी ने कहा कि उनको सबने कह दिया कि भाई जेल से सरकार चलाओ, तो पत्नी पर भरोसा तो कम से कम ये लोग कर रहे हैं। अपना कोई नजदीकी आदमी नहीं है वो अलग बात है, लेकिन जैसे लालू जी राबड़ी जी को दे के गए वैसे ही कह रहे हैं भाई को नहीं देंगे लेकिन पत्नी को दे देंगे, तो पत्नी को उसके लिए विधायक बनाएंगे। अब जब ये सब हम लोग देखते हैं तो जरा हम लोगों को सोचना चाहिए थोड़ा सा। ये एक लाइन में बोलता हूं, खत्म करूंगा ही। हम लोग वोट देते हैं, लोकतंत्र को ये नेता प्रहसन बना देते हैं, मजाक बना देते हैं। जो विधायक नहीं भी है, मेरी पत्नी है, मेरा भाई है, मेरा पुत्र है, उसको हम जो चाहे बना देंगे। आप बंधुआ है हमारे। लोकतंत्र दुनिया की सबसे सभ्य, दुनिया की सबसे खूबसूरत चीज है, उसको ये बदसूरत बनाते हैं। ये जरूर ध्यान रखिए। बाकी ये तकनीकी चीजें मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा असर करने वाली होती हैं।
अब नहीं, ये ये आपने जो बात कही ये ठीक है, बड़ा मॉरली बड़ी अच्छी लगती है, आइडियल सिचुएशन लगती है। अभी बिहार के अंदर नीतीश कुमार ने थोड़े दिन के कुर्सी का मजा लेने के लिए बैठा दिया था जीतन राम मांझी जी को, तो बाद में कहा चलो हटो, हमारा मन अपन दोबारा बनेंगे। तो वो उन्होंने कहा आप कौन?
नहीं, लेकिन इसका मतलब इसका मतलब यही हुआ ना कि आपने वहां भी उसी भाव में कि हमारे ये कठपुतली हैं, आपको वहां भी लोकतंत्र नहीं सूझा था, वहां भी कठपुतली ही सूझा था। तो ये तो जनता को ध्यान में रखना पड़ेगा कि जब अगली बार चुने तो या तो ठीक है भाई उसी को दे दिया, हमने तय कर लिया कि उसी को देंगे।
अरे भाई यहाँ हेमंत सोरेन कहेंगे पार्टी मेरे पिताजी की, मेरे पिताजी ने पार्टी बनाई, पिताजी ने मुख्यमंत्री बने, पिताजी ने मुझे मुख्यमंत्री बनाया, अब मैं ऐसे ही किसी को भी बना दूंगा, वही परिवार में किसी को बनाऊंगा।
और झारखंड में इसलिए क्योंकि आदिवासियों के लिए है, तो एक तो ये है कि आदिवासी परिवार में भी सिर्फ शिबू सोरेन जी का परिवार रहेगा, और एक ये है मॉडल कि आदिवासी परिवार से निकल कर आएंगी द्रौपदी मुर्मू, वो राष्ट्रपति बन जाएंगी।
लेकिन झारखंड में
तो दोनों मॉडल हैं लोकतंत्र की, जनता जिसको ठीक समझे।
दूसरा एक, एक लाइन जोड़ना, इसमें एक लाइन जोड़ना चाहता हूँ, झारखंड के बारे में कहना चाहता हूं मैं कि अगर झारखंड में कल हेमंत सोरेन का इस्तीफा होता है तो आप मान लीजिए कि राज्य बनने के बाईस साल में शिव रघुवर दास ने पांच साल का कार्यकाल पूरा किया, इसके अलावा कोई भी मुख्यमंत्री वहां अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाया है।
जरा दिल्ली की चर्चा करूं, उन्होंने अच्छी बात छेड़ दी।
हेमंत सोरेन का लग रहा था वो कार्यकाल पूरा करेंगे, अगर कल इस्तीफा उनका होता है तो पूरे तेईस साल में सिर्फ रघुवर दास है जिन्होंने अपने पांच साल का कार्यकाल पूरा किया, बाकी कोई मुख्यमंत्री वहां कार्यकाल पूरा नहीं कर पाया।
नहीं, और मुख्य
और उसके बाद भी वो जीत नहीं पाए
उसके हाँ
नहीं,
रघुवर
उसके बाद भी
दूसरी
दास।
जीत नहीं पाए, वो
दूसरी और बात कि अगर ये मान लें गिरफ्तार होते हैं तो ये इनकी इनकी गिरफ्तारी इनके पिताजी के ऊपर मुकदमा चलता रहा, पिताजी भी गिरफ्तार हुए थे
हाँ,
गिरफ्तार हुए कोल स्कैम में,
में, शिबू सोरेन गिरफ्तार हुए, मुख्यमंत्री रहे।
बहुत गंभीर भ्रष्टाचार के मामलों में।
हाँ, तो ये
केंद्र में मंत्री थे नरसिंह राव सरकार में, कोल मंत्री थे, फरार हुए थे केश, हाँ
कैश फॉर वोट के मामले में गिरफ्तार हुए थे। दिल्ली की बात करते हैं हम जरा, जिन्होंने दिल्ली के साथ तुलना की कि भाई चलिए यहाँ वो कम से कम अपनी पत्नी पर भरोसा करके उनको मुख्यमंत्री तो बना सकते हैं, चर्चाएं चल रही हैं ऐसी। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल क्या कह रहे हैं, इनको भी ईडी का समन आ गया है, तीसरा समन आ गया है, कल शायद परसों चार तारीख को शायद इनको तीन
कल कल तीन तारीख,
तीन तारीख को आए,
तारीख को इनको पेश होना है। अब वो विपासना से भी वापस लौट आए हैं, तो अब क्या कहेंगे, मुमकिन है कि वो तीसरा समन भी लौटा देंगे कि ये भी हमको, हम भी इस, इस समन को भी नहीं मानते हैं। अब यहाँ सातवें समन पर गिरफ्तारी की नौबत आई झारखंड के अंदर, दिल्ली में क्या उससे जल्दी आ जाएगी? अरविंद केजरीवाल को लगता है। अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली में सर्वे कराया, एक करोड़ लोगों से उन्होंने पूछा जाकर के उनकी पार्टी ये दावा कर रही है, बताइए क्या करना चाहते हैं, अगर अरविंद केजरीवाल को मुख्यमंत्री को गिरफ्तार कर लेती है एजेंसी तो क्या करें, इस्तीफा दे दें? उनका कहना हमको दिल्ली की जनता ने जवाब दिया बिल्कुल नहीं, कोई कोई इस्तीफा नहीं होगा, आपको गिरफ्तार भी कर लेते हैं तो आप जेल से सरकार चलाइए, कानून इस बात के लिए रोकता नहीं है। भाई वो दिखाई चुके हैं पहले ना, उनका उनके जो मंत्री थे वो महीनों तक गिरफ्तारी के बाद भी जेल में रहे, लेकिन उनका मंत्री पद नहीं छोड़ा, मंत्री बने रहे थे। वो कहते हैं कि मैं मुख्यमंत्री बना रहूंगा, ऐसे ही मैं जेल से सरकार भी चला लूंगा, मैं जेल में अफसर को भी बुलाऊंगा, जेल में मंत्री को बुलाऊंगा, कैबिनेट की बैठक करूंगा। कौन सा हिंदुस्तान का कानून है जो इसके लिए उनको रोक सकता है? और फैक्ट है कि कानून तो ऐसा नहीं कहता। लेकिन अरविंद केजरीवाल को लग रहा है कि अब ईडी का समन बहुत देर तक टाला नहीं जा सकता है। दिल्ली के अंदर परिस्थिति जो है अरविंद केजरीवाल के खिलाफ बनती जा रही है।
वो तो है ही। अब भाई ये भी तो दिक्कत है उनकी, किसको बनाए? मनीष सिसोदिया भी जेल में है, बाकी उनके दो और लोग, संजय सिंह भी जेल में है, एक और सत्येंद्र जो जैन है वो भी जेल में है, तो किसको बनाए? तो अब उनको लगता है कि ठीक है, अगर ऐसी बात है तो मैं ही चलाता हूँ जेल से। और मैंने आपको देखिए, जब ये बातें शुरू हुई थी तब भी मैंने आपको कहा था कि अरविंद केजरीवाल की जिस तरह की राजनीति है वो इसको पूरा तमाशा बनाएंगे, वो अपनी गिरफ्तारी को पूरा तमाशे की तरह गिरफ्तारी करवाएंगे, उनके जो समर्थक हैं वो जमा होंगे, वहाँ पर हल्ला हंगामा होगा। जब भी ये सब कुछ होगा तो अरविंद केजरीवाल जो है पूरा तमाशा बना के जितनी सिंपैथी इस मामले में हो सकती है वो गेन करने की कोशिश करेंगे। चाहे जो है ये ऐसा मामला है, इस घोटाले का, जिसमें सिंपैथी नहीं मिलनी चाहिए अगर वो दोषी हैं तो। अगर वो दोषी लग, मतलब कोर्ट से होते हैं तो मुझे लगता है कि ये जिस सरकार,
राहुल जी, अजीब सी बात आपको नहीं लग रही हम जो डिस्कस कर रहे हैं? हमने अभी हम कि झारखंड का मुख्यमंत्री, दिल्ली का मुख्यमंत्री, देश के दो मुख्यमंत्री जेल जाएंगे, ये इस वक्त देश में चर्चा हो रही है।
देखिए ये बहुत सुखद मुझे लगता है कि राजनीति में बदलाव दिखाई दे रहा है कि जहां पर
सर उप मुख्यमंत्री भी जाएगा।
सुखद सुखद है।
सुखद बदलाव, मुझे सुखद बदलाव दिखाई देता है कि जहां पे एक हमारे देश में लोगों के बीच में ये धारणा थी कि जो बलशाली है, जो राजनीति में है, वो कभी जेल नहीं जाता है, तो पहली बार मुझे ये दिखाई दे रहा है कि ऐसा नहीं है। जिन लोगों ने कोई ऐसा कृत्य किया है जिसके लिए उनको सज़ा मिलनी चाहिए, तो उन सब लोगों पर कहीं ना कहीं जो कानून का शिकंजा है वो कस रहा है।
सर उप मुख्यमंत्री भी जाएंगे सर, तेजस्वी यादव, उनके ऊपर भी ईडी की जांच, सीबीआई की जांच है, वो भी जल्दी जेल जाने वाले हैं।
कौन?
मुझे लग रहा है जितने भी करप्ट विपक्ष के लोग हैं, प्रधानमंत्री मोदी ने तो बहुत स्पष्ट कहा था।
सिर्फ विपक्ष के करप्ट हैं, बार बार ये तो सवाल उठाती है ना विपक्षी दल, सिर्फ विपक्ष के लोग करप्ट हैं, चुन चुन के जो मुख्यमंत्री है इसको टांगो, अब ये अच्छा तेजस्वी यादव ये मुख्यमंत्री बनने वाला है इसलिए इसको टांगो।
तो सर इनमें से कई लोगों के ऊपर 2014 से पहले से जांच चल रही है और मुझे ऐसा लगता है कि प्रधानमंत्री मोदी ने जो कहा था कि जितने बड़े मगरमच्छ है वो भी जेल जाएंगे, तो ये तय है कि जितने बड़े बड़े मगरमच्छ बैठे, दिल्ली के मुख्यमंत्री है, झारखंड के मुख्यमंत्री हो, बिहार के उप मुख्यमंत्री हो या किसी और राज्य के मंत्री रहे हो, वो सब जेल जाएंगे चौबीस के पहले।
चलिए मैं डेविल्स एडवोकेट की भूमिका अदा करता हूं जरा, क्योंकि यहाँ पे तो कोई विपक्ष का नेता बैठा नहीं है। क्या कर लिया आपने छत्तीसगढ़ के अंदर? 500 करोड़ 500 करोड़ मिल गया मुख्यमंत्री को, कहाँ गए वो 500 करोड़ रुपया? कहाँ गया वो 5 करोड़ रुपया जो ईडी को मिला था?
मैं उसका जवाब
देखिए, जनता ने इसको सही मान के सरकार को तो बाहर किया, नंबर एक हुआ, और बाकी अभी गिरफ्तारी हुई है, जांच हो जांच हो रही है अभी इसकी,
बस बस तो इलेक्शन में चलते इलेक्शन में जो है छोड़ दिया मामला।
नहीं,
मुझे लग रहा है अभी जांच चल रही है, दुबई में पकड़ाई में आ गए हैं, सुभाष चंद्राकर पकड़ाई में आ गए।
शराब घोटाले में क्या हो गया के कविता का? कि तेलंगाना का चुनाव हो गया, के कविता का क्या हुआ? के कविता का नाम आ रहा था।
लेकिन सर एक ये भी तो है कि इन्हें हाईकोर्ट से जमानत नहीं मिल रही है, एक बड़ा कारण ये भी तो है कि इतने कोर्ट के चक्कर खा रहे हैं लेकिन हाईकोर्ट उन्हें जमानत दे दी। इसका मतलब यह है कि जरूर संजय सिंह ने और मनीष सिसोदिया ने कोई खेल किया है, इसलिए हाईकोर्ट उन्हें जमानत नहीं दे रही है। अगर कुछ होता नहीं तो हाईकोर्ट तुरंत जमानत दे देती, एक बड़ा कारण यह भी है।
बिहार के अंदर तेजस्वी यादव गिरफ्तार होंगे, इसकी चर्चा लोग करने करते हैं। तेजस्वी यादव ने क्या किया? तेजस्वी यादव तो किसी पद पर भी नहीं थे, तेजस्वी यादव को अक्यूज बना रखा है।
तो तेजस्वी यादव जाए ना, जब ईडी बुला रही है, सीबीआई बुला रही है, तो तेजस्वी यादव क्यों नहीं जा रहे? लालू यादव यहाँ मीटिंग कर रहे हैं इंडिया गठबंधन के दिल्ली में आके, और 28 तारीख को अगर ईडी बुला रही है तो कह रहे हैं कि मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं, मैं दिल्ली नहीं आ सकता, बेटा तेईस दिसंबर को आ नहीं रहा पूछताछ में। अगर आपने नहीं किया, आप पूछताछ में शामिल हुई, बता दीजिए क्या है आपके साथ।
बताइए, दो मुख्यमंत्री एक मुख्यमंत्री के आप कह रहे हैं कि जेल की यात्रा करनी पड़ सकती है और सुखद बता रहे हैं इसको।
नहीं देखिए, राहुल जी ने जो शब्द उपयोग किया सुखद, ये राहुल जी ने क्यों किया मुझे नहीं पता, वो बताएंगे, लेकिन जनता के मन की भावना दिखती है ये। और अगर आप ध्यान से कभी भी आप कहीं बैठे हो और कोई चर्चा नेता करे तो नेता के बारे में कुछ भी बोल देगा कोई आदमी।
हाल के वर्षों में एक भरोसा भारत की राजनीति में लोगों को जगा है, उनको लगता है कि और चाहे कुछ हो ना हो, लेकिन एक काम तो ठीक से हो रहा है कि आप भ्रष्टाचार करेंगे तो आज नहीं तो कल आप फंसेंगे, जेल भी जाएंगे। दूसरा, लोगों को यह लगता है कि अब राजनीतिक दल एक दूसरे के भ्रष्टाचारी को बचाते नहीं, वरना पहले क्या होता था, सत्ता में आए तो तुम्हारा वाला भ्रष्टाचारी है, थोड़ा कुछ नोटिस वोटिस जाएगा, लेकिन हम तुम्हें बचा के रखेंगे, जेल वेल नहीं भेजेंगे। जेल गया भी तो जेल से साम्राज्य चलाता था। और आप लोग कह रहे हैं कि अरविंद जी ने कह दिया, अरविंद जी ने जनता से पूछ लिया, लेकिन मुझे लगता है कि अभी हाल की आई उच्च न्यायालय की टिप्पणियों को भी देखना चाहिए। अभी तमिलनाडु के मंत्री के मामले में उच्च न्यायालय की टिप्पणी आई कि क्या ऐसा व्यक्ति जिसके ऊपर इतने गंभीर आरोप, जो जेल में है, उसको मंत्री बनाकर रखना चाहिए, और स्टालिन को उसे मंत्री पद से हटाना पड़ा। उन्होंने भी कहा था कि हम मंत्रिमंडल से नहीं हटाएंगे। अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन को मंत्री पद से हटाना पड़ा। तो मुझे लगता है कि अभी ये भले सुनने में अच्छा लग रहा हो, ठीक है, खूब तमाशा कर लेंगे, थोड़ा टीवी का जो कहते हैं ना कि टीवी में थोड़ा ज्यादा चल जाएंगे, लेकिन ये मामला गाहे बगाहे देर सवेर जाएगा उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय के सामने, वहां खंडपीठ बैठेगी और ये फिर से बहस होगी कि क्या कोई मुख्यमंत्री जो जेल में है वो वहां से किसी राज्य का शासन चला सकता है।
जी
और लालू प्रसाद यादव के लिए आप जो डेविल्स एडवोकेट के तौर पर जो सवाल था वो एकदम दुरुस्त है कि भाई तेजस्वी यादव तो उस वक्त कुछ थे नहीं, लेकिन अगर उनके नाम पर सारी चीजें हैं तो क्या कोई सामान्य व्यक्ति होता, अगर वो लालू जी के परिवार के नहीं होते, उप मुख्यमंत्री नहीं होते, तब भी आप ये सवाल पूछते? तब शायद हम लोग ये सवाल नहीं पूछते। कितने लोग हैं अगर उनके घर परिवार पर कोई भ्रष्टाचार का आरोप है, किसी तरह के मामले में फंसे हैं, तो वो जेल जाते हैं और सामान्य दरोगा उनको टांग कर ले जाता है, जो इंस्पेक्टर होता है वो टांग कर ले जाता है।
अच्छा
यहां तो लालू जी इतने गंभीर आरोपी दोषी होने के बावजूद बढ़िया से रैली कर रहे हैं और सबको बता रहे हैं कि देश कैसे चलेगा हम तय करेंगे, मोदी को हम निकाल के बाहर कर देंगे।
चलिए, अच्छा, अब ये तो जब होगा तब होगा, देखते हैं कि कल झारखंड के मुख्य विधायक दल की बैठक के अंदर क्या होता है, हेमंत सोरेन का इस्तीफा होता है कि नहीं होता। अब जरा मैं आपको बताता हूं कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच में क्या चल रहा है। गठबंधन होगा साहब, कांग्रेस भी कहती है हमारा गठबंधन होगा, आम आदमी पार्टी पार्टी भी कहती है हम इंडिया अलायंस के अंदर हैं। पंजाब के अंदर मुख्यमंत्री भगवंत मान ने भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस पार्टी के बारे में सवाल पूछे जाने पर जवाब दिया कि दिल्ली और पंजाब के अंदर माएं अपने बच्चों को सबसे छोटा चुटकुला अगर कहानी, सबसे छोटी कहानी अगर कोई सुना सकती है तो वो कहानी है एक थी कांग्रेस। ये पंजाब के मुख्यमंत्री कांग्रेस पार्टी के लिए कह रहे हैं। दिल्ली और पंजाब में गठबंधन के सवाल पर भगवंत मान की बात सुनिए आप, फिर आगे आपको बताएंगे इसका जवाब कांग्रेस ने क्या दिया।
ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਮਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, एक थी कांग्रेस।
ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਮਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। एक थी कांग्रेस।
भगवंत मान कह रहे हैं एक थी कांग्रेस, होगा अब गठबंधन। खैर, इसके बाद कांग्रेस के प्रवक्ता पवन खेड़ा साहब ने अपनी पार्टी की तरफ से जिम्मेदारी संभाली जवाब देने की और उन्होंने कहा एक था जोकर। भगवंत मान और मोदी के विचार आपस में बड़े मिलते हैं, पवन खेड़ा ये कह रहे हैं। और उसके बाद वो उन्होंने ट्विटर पर लिखा कि एक भोजपुरी फिल्म आई थी, आपको शायद याद होगा, उसका शीर्षक था एक था जोकर, तो वो भगवंत मान को जोकर बता रहे हैं। अब बताइए जरा, दिल्ली और पंजाब के अंदर बड़ी चर्चा होती है कि यहाँ गठबंधन होगा 20 सीटों का, इन 20 सीटों में होगा गठबंधन समीर जी? एक था, एक थे कांग्रेस और एक था जोकर।
देखिए, मुझे लगता है बिल्कुल नहीं होगा। और ये बयान की सीरीज है पूरी। आज जो भगवंत मान ने दिया, इसके पहले अरविंद केजरीवाल ने पंजाब में बयान दिया था, दिल्ली के नेता बयान देते रहे, दिल्ली में कांग्रेस के नेता बयान देते रहे, अलका लांबा का बयान ध्यान रखना चाहिए। मुझे लग रहा है लगातार बयान चल रहा है और आम आदमी पार्टी जानती है कि उसकी पूरी अब हैसियत और जो ताकत है वो दिल्ली और पंजाब में टिकी हुई है। ऐसी स्थिति में वो चाहेगी कि बीस की बीस सीटें वो चुनाव लड़े और ज़्यादा ज़्यादा सीटें जीतकर लोकसभा में ताकत बढ़ाए। पूरे हिंदुस्तान में आम आदमी पार्टी के पास सिर्फ दो ही राज्य बचे हुए जहां वो लड़ सकती है, वो दिल्ली है और पंजाब है। और कांग्रेस के पास भी आज की तारीख में पंजाब और दिल्ली के अलावा कोई बहुत बड़ा स्पेस नहीं बचा। पंजाब में कांग्रेस बहुत बड़ी ताकत है। ये बात अलग है कि अब अमरिंदर जी की जो पत्नी थी उन्हें कांग्रेस ने पार्टी से निकाल दिया है। अब ऐसी स्थिति में कांग्रेस अपनी सीटों पर दावा नहीं छोड़ेगी।
कांग्रेस कह रही है मैंने 8 सीटें जीती थी 19 में, वो 8 तो किसी सूरत में हम नहीं छोड़ने वाले पंजाब की। पंजाब के कांग्रेस के नेता ने यह कहा कि आम आदमी पार्टी के साथ समझौता करना अपना सुसाइड नोट लिखने के बराबर होगा पंजाब के अंदर, कि आप, आप, आप कांग्रेस पार्टी खुदकुशी कर लेगी अगर आम आदमी पार्टी के साथ समझौता होता है।
देखिए, जिस तरह का विधानसभा चुनाव जो हुए थे उसमें जिस तरह का रिजल्ट था कि 92 सीट्स जो हैं वो आम आदमी पार्टी ने जीती थी और बाकी सारे दलों को उन्होंने दरकिनार कर दिया था, तो उससे आम आदमी पार्टी का जो वहाँ पर कॉन्फिडेंस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है। ऐसे में आम आदमी पार्टी जो है बाकी राज्यों में कोशिशें करके देख चुकी है, उनका कोई खास फ़ायदा उनको हुआ नहीं है। तो ऐसे में दिल्ली और पंजाब ये सबसे ज़्यादा मुश्किल होगी, जहाँ पर जो विपक्षी जो खेमा है, जो गठबंधन बनने की कोशिश हो रही है, वहाँ पे सीट शेयरिंग इन दोनों राज्यों में बहुत ज़्यादा मुश्किल होने जा।
नहीं, मैं तो साफ पूछ रहा हूं, आपको लगता है कि यह मुमकिन है यहाँ कोई भी समझौता होना?
देखिए देखिए बिना समझौते के तो ये भी बात है कि लोकसभा में भी कितनी आम आदमी पार्टी टिक पाएगी, ये भी बात है। क्योंकि देखिए, अगर पंजाब की बात करें तो लोकसभा के चुनावों के हिसाब से कांग्रेस पहले ही दिखा चुकी है, वो बहुत स्ट्रांग है। उसने आठ सीटें पिछली बार जीती थी और आप जो है मेरे ख्याल से एक या दो सीट, एक सीट पे था, तो एक सीट पे आप था, तो ऐसे में लोकसभा में उसकी हैसियत वो है नहीं जो कि वो
एक सीट है, जालंधर सीट है।
अभी अभी हम लोग बात कर रहे थे जो कि
कोशिश कर रहे हैं दिखाना।
इसमें एक लाइन में जोड़ देता हूं।
हाँ।
देखिए, दिल्ली के अंदर ये आम आदमी पार्टी भी जानती है और कांग्रेस भी जानती है कि भारतीय जनता पार्टी बहुत मजबूत है और दिल्ली की सातों सीटें जब भारतीय जनता पार्टी फिर जीतेगी।
आम आदमी पार्टी को और कांग्रेस को जो पूरी उम्मीद है कि पंजाब में कांग्रेस मजबूत नहीं है तो हम जितनी ज्यादा सीटें लेंगे वहां जीतने की संभावना उतनी ज्यादा रहेगी, इसलिए पंजाब को लेकर लड़ा रहेगी।
पंजाब से ही है, तो इसे लड़ाई पंजाब को लेकर के ही है।
दिल्ली में तो दोनों जानते हैं कि यहाँ भारतीय जनता पार्टी साफ जीतने जा रही है।
नहीं, अब ये अंत में फ्रेंडली फाइट दिखाई देगी, फ्रेंडली फाइट के नाम पर दोनों आपस में लड़ लेंगे या हो पाएगा समझौता?
नहीं, मजबूरी में समझौता तो करना पड़ेगा या कहिए करना चाहिए अगर उनके लिहाज से देखें, क्योंकि अगर समझौता नहीं करेंगे, एक तो ये कि ये वाला लॉजिक जो राहुल जी कह रहे हैं ये अब ठीक नहीं है। कांग्रेस पार्टी मजबूत थी 2019 के चुनाव में, लेकिन अब वहां जिस तरह से आम आदमी पार्टी ने अपनी ताकत दिखाई है, जिस तरह से विधानसभा चुनाव में बानवे सीटें बहुत होती हैं विधानसभा में, 119 की विधानसभा में बानवे सीटें अपने आप में बहुत बड़ी होती हैं। तो मुझे लगता है कि पंजाब में जिस तरह से आम आदमी पार्टी ने अपना प्रभाव दिखाया है, और जैसे पवन खेड़ा जी कह रहे हैं कि भगवंत मान और नरेंद्र मोदी के विचार बहुत मिलते हैं, अब यहाँ दिल्ली के पावर कॉरिडोर में बड़ी चर्चा है कि भगवंत मान अमित शाह से बहुत मिलते हैं। अब वो क्यों मिलते हैं, क्या मिलते हैं, सिर्फ गृह मंत्री और राज्य के मुख्यमंत्री का मसला है या कुछ और भी है? तो मुझे लगता है कि ये जो समझौता है ये सिर्फ इतना भर नहीं है कि अरविंद केजरीवाल मान जाएंगे क्या, मल्लिकार्जुन खड़गे मान जाएंगे क्या, राहुल गांधी मान जाएंगे क्या, उससे थोड़ा आगे का मसला है।
जी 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 जी।
मजबूरी में हो सकता है गठजोड़ हो जाए, लेकिन इसी तरह की लड़ाई रहेगी तो कितना प्रभावी होगा ये बात करनी चाहिए।